मैं अगर आपको संतान बाधा है यानि कि आपकी पतनी को गर्भ इस्थापित नहीं हो पाता है और इस्थापित अगर हो भी गया तो महीने देड़ महीने के अंदर पुनह गर्भ पात हो जाता है और ये समस्या काफी दिनों से आपके साथ है और यही कारण है कि आपको संतान की बाधा हो गई है संतान का सुख नहीं मिल पा रहा है एक छोटा सा प्रियोग बताने वाला हूँ और ये प्रियोग अगर आपको पूर्ण लाभ दे देता है तो प्रशनता की बात है वैसे तो प्रियोग कई है अब जरूरी नहीं कि हर प्रियोग हर किसी को सूट कर जाए लेकिन करके देखने में कोई बुराई नहीं है प्रियोग बहुत सरल है इस्तरी है और आपको लगता है कि अब गर्भ रुक गया है इस माह आप सुर्ख लाल रंका धागा ले खून के रंका ले सुर्ख हो लाल रंका बलड के कलर का और इसको अपनी बाजू में बांध ले बाई बाजू में आपका गर्भ पात जो महीने डेड़ महीने में दो महीने में हो जाता था नहीं होगा माता की करपा मिलेगी और उसके बाद जब आपको पुत्र पैदा हो जाए या पुत्री पैदा हो जाए तो तुरंत वो धागा अपने हाथ से हटा करके अपने बच्चे के हाथ में बांध लीजिए और आप नया फिर एक बांध लीजिए आठ महीने तक बना रखिए ये संतान बाधा दूर करने का बहुत अच्छा उपाय है करके देखने में बुराई नहीं है कर लीजिएगा इश्वर की करपा हुई तो आपको ये सुख मिलेगा जै माता की